डियर व्यूअर, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का GSECL के मैथमेटिक्स के सोल्यूशन वीडियो में। और अगेन हम कंटिन्यूअसली डिस्कस कर रहे हैं जो मैथमेटिक्स का सोल्यूशन है वो आज फिर से हम डिस्कशन करने वाले हैं। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करिए, ये सारे प्लेटफॉर्म है, यहाँ पे आप मुझसे जुड़ सकते हैं। बाकी क्वेश्चन नंबर वन, टू, थ्री, फोर, फाइव ये सारे क्वेश्चन हमने ऑलरेडी सॉल्व किए हुए हैं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो ये आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी पूरी इसकी, तो आप उसको विजिट कर सकते हो। अगर आप GSECL, GATE इन सब की प्रिपरेशन कर रहे हो, अगर आपको लगता है कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस थोड़े से फॉलो करने चाहिए तो आप इन सब क्वेश्चंस को फॉलो कर सकते हो। आज हमारा डिस्कशन होने वाला है क्वेश्चन नंबर सेवन का। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, बहुत ही आसान सा, दो मिनट में हो जाएगा। The differential equation of the complete solution, यहाँ पे आपको दिया गया है कंप्लीट सोल्यूशन है। इसमें से कौन से डिफरेंशियल इक्वेशन का ये कंप्लीट सोल्यूशन है? कंप्लीट सोल्यूशन मतलब क्या है? डिफरेंशियल इक्वेशन आपको पता है कि दो चीजें आती हैं कंप्लीट सोल्यूशन के लिए, क्या आता है, एक कंप्लीमेंट्री फंक्शन आता है, एक पर्टिकुलर इंटीग्रेशन आता है, ठीक है। तो सी एफ पी आई दो चीजें आती हैं। अब यहां पे जो भी आपको दिख रहा होगा, जो भी यहां पे आपको नजर आ रहा है, चाहे इसको आप देख लो, इस किसी भी इक्वेशन को देखोगे वहां पे पी आई आपको नजर नहीं आएगा। क्यों नहीं नजर आएगा? क्योंकि इक्वलिटी में क्या है, जीरो है। पी आई कैसे फाइंड आउट करते हैं, इससे पहले वाले में मैंने बताया था, वन अपान एफ डी करते हैं, मल्टीप्लाई दिस हो जाता है, ये फंक्शन हो जाता है एफ एक्स जो भी हो या एफ टी हो, what ever that जो भी रहता है। तो ये क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई जीरो है तो ऑब्वियसली जीरो हो जाएगा, तो पी आई जीरो हो गया। मतलब ये सारे जो इक्वेशंस आपको यहाँ पे नजर आ रहे हैं उसमें एक ही सोल्यूशन आएगा, that is C F. तो यहाँ पे आपको क्या लिखा हुआ है, ये जो लिखा हुआ है ना, ये सी एफ लिखा हुआ है। अब ये आपको देखना है कि इनमें से किस इक्वेशन का सी एफ ऐसा लिखा जा सकता है। यहां पे ए जो है कांस्टेंट है, बी वो भी कांस्टेंट है, e to the power two x है यहाँ पे, e to the power four x है यहाँ पे। इसका मतलब क्या है, सिंपली नजर आ रहा है कि two and four, that is two integer and distinct roots of the equation. कौन से इक्वेशंस के भाई, इससे पहले आपको पता है हम एक्सिलरी इक्वेशन फाइंड आउट करते हैं सॉल्व करने के लिए, ये उसी के रूट्स हैं। कैसे पता चला, कैसे पता चला? क्योंकि हमको पता है कि जो कंप्लीमेंट्री फंक्शन है वो हम कैसे रखते हैं अलग अलग रूट्स के लिए, ठीक है। अगर दो डिफरेंट रूट्स हैं तो उसके लिए हम यही लिखते हैं, यहाँ पे c one e to the power m one x plus c two e to the power m two x. तो एम वन के जगह पे यहाँ पे टू है, अगर हम उसके भाषा में बात करें तो एम वन के जगह पे टू है और एम टू के जगह पे फोर है। ये मैं आपको समझाने के लिए इतना टाइम ले रहा हूं, अदरवाइज क्वेश्चन तो दो मिनट में ये खत्म हो जाता। तो अब आपको यह फाइंड आउट करना है कि भैया इसमें से, अब होप्स हो कि आपको कंप्लीमेंट्री फंक्शन आपको एक्सिलरी इक्वेशन लिखने आता होगा, नहीं आता होगा तो आपको पता है d बाई डी एक्स को हम क्या लिखते हैं, डी लिखते हैं। तो इन सब का आप लिख सकते हो, जैसे ये वाला इक्वेशन यहाँ पे हम लिख देंगे d square plus six d plus twelve is equal to, यहाँ पे बाहर y रहेगा इज इक्वल टू जीरो, और फिर जो एक्सिलरी इक्वेशन होता है d को m में कन्वर्ट कर देते हैं। उसी तरीके से ये हो जाएगा d square minus six d and this is plus nine, और ये हो जाएगा y इक्वल टू जीरो। इसी तरीके से इसको लिख सकते हैं d square minus six d plus twelve multiply y equal to zero. और आपको करना क्या होता है, d को m से रिप्लेस करके उसको जीरो से इक्वेट करके क्वाड्रिक इक्वेशन बनेगा, दो रूट्स मिल जाएंगे, वही रूट्स आपको फाइंड आउट करने हैं। जो जिसके भी रूट्स टू एंड फोर होंगे वही इसका सोल्यूशन होगा। वेरी सिंपल इज दैट। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, d square minus six d plus eight multiply y equal to zero, very simple. अब यहां से आपको जो नजर आ रहा है इक्वेशन एट है, ट्वेल्व है, नाइन है, ट्वेल्व है, यहां भी नजर आ रहा है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। एग्जाम में तो देखते ही आप टिक कर दोगे, इतना सब करने की जरूरत है नहीं। तो यहां पे ये वाला जो इक्वेशन है ना, इसमें आपको नजर आएगा कि रूट्स आपका आ सकता है, क्या आ सकता है, जैसे डी स्क्वायर है माइनस सिक्स डी है प्लस एट है, इसी के रूट्स आ सकते हैं टू एंड फोर, क्योंकि इसके जो दो मल्टीप्लिकेशन होंगे, मल्टीप्लायर होंगे, वो क्या हो जाएंगे, टू एंड फोर होंगे। और किसी में ऐसा आ रहा है टू एंड फोर नहीं आ रहा है, तो वेरी सिंपल, देखते ही आप इसको टिक मार्क कर सकते थे, नहीं तो टिक मार्क कर लेना है आपको। आप इसके रूट्स फाइंड आउट कर सकते हो। डी स्क्वायर, इसको आप क्या लिख सकते हो, एट है ना, तो इसको लिख सकते हो four d minus two d. Hope so कि आपको ये सारी चीजें रूट्स कैसे फाइंड आउट करना है, फॉर्मूला भी आपको पता होगा, minus b plus minus b under root b square minus four a c divided by two a, वो फॉर्मूला भी आपको पता होगा। तो यहाँ से डी कॉमन ले लेना, डी माइनस फोर, यहाँ से माइनस टू कॉमन ले लें तो d minus four, very simple is that, ठीक है। तो एक हो जाएगा आपका डी माइनस फोर, दूसरा हो जाएगा आपका d minus two equal to zero, that's mean कि d equal to d equal to two and four. तो दो क्या है, इंटीजर एंड डिस्टिंक्ट रूट्स हैं, तो यही इनका सोल्यूशन हो जाएगा। तो very simple, option D is correct. अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट है, इसको आपको सॉल्व करना है, ट्राई करना है खुद से, नहीं होगा तो अगेन इसका भी सोल्यूशन करेंगे। तो चलिए, this is the end of this video, thank you so much for watching this. पसंद आया होगा तो औरों के साथ शेयर करिए। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।